दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel being a student में। दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं 300 शब्दों में बाढ़ पर निबंध। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, बाढ़ ऐसी प्राकृतिक आपदा है जो किसी क्षेत्र में अत्यधिक पानी के जमाव के कारण होता है। जब कभी अत्यधिक बारिश होती है और किसी क्षेत्र में पानी निकासी की सही व्यवस्था नहीं होती है, तब पानी दिन प्रतिदिन इकट्ठा होते जाते हैं और बाढ़ का रूप ले लेता है। बाढ़ के कारण लोगों की दैनिक क्रिया में काफी बाधा पड़ती है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्र में लोग अपने घर से बाहर नहीं जा पाते, उन्हें घर में ही कई दिनों तक रहना पड़ता है। यहाँ तक कि कई लोगों के घरों को भी नुकसान होता है। इसके इसके अतिरिक्त लोगों की संपत्ति भी बाढ़ के कारण काफी हद तक नष्ट हो जाती है। बाढ़ के कारण कई लोगों के घर डूब जाते हैं और कई लोगों की मृत्यु भी हो जाती है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में कई लोगों को कई दिनों तक भूखे रहना पड़ता है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बिजली पानी की सुविधा भी बंद कर दी जाती है। बाढ़ के कारण आर्थिक स्थिति खराब हो जाती है और चीज़ों की आपूर्ति कम होने के कारण महंगाई बढ़ने लगती है। यहाँ तक कि बाढ़ के पानी की निकासी होने के बावजूद सबसे बड़ी समस्या बनी रहती है, वह यह है कि बाढ़ के पानी के कारण कई प्रकार की बीमारियां उत्पन्न हो जाती हैं। इस तरह बाढ़ के कारण काफी नुकसान होता है। भारत में बिहार, उत्तर प्रदेश, बंगाल, महाराष्ट्र, पंजाब, मुंबई, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश जैसे कई राज्य हैं जो अक्सर बाढ़ के शिकार बन जाते हैं। बिहार में अक्सर वर्षा ऋतु में कोसी नदी के कारण बाढ़ आ जाती है, जिसके कारण इसे बिहार का शौक भी कहा जाता है। हालांकि बाढ़ को रोक तो नहीं सकते, लेकिन बाढ़ से होने वाले नुकसान को कम किया जा सकता है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में विशेष तकनीकी का इस्तेमाल करके बाढ़ पर नियंत्रण पाया जा सकता है। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बाढ़ की संभावना होने पर उन्हें पहले से ही सूचना दे दी जा बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में बाढ़ की संभावना होने पर उन्हें पहले से ही सूचना दे दी जानी चाहिए, ताकि वे अन्य जगह पर कुछ दिनों के लिए स्थानांतरित, मतलब कहीं शिफ्ट हो जाए, ठीक है, और खाने पीने के सामानों को स्टोर करके रख सकें। बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों में प्रशासन को पानी निकासी की सही व्यवस्था करानी चाहिए ताकि ज़्यादा दिनों तक बाढ़ का पानी इकट्ठा ना रहे। दोस्तों, ये था हमारा निबंध बाढ़ पर 300 शब्दों में। आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियोस पाने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।